Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग। तो guys finally Kia Seltos Indian market में लॉन्च हो चुकी है एंड आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस न्यू फेसलिफ्ट में क्या क्या चेंजेस हुए हैं, क्या क्या नए फीचर्स इस फेसलिफ्ट में ऐड किए गए हैं एंड इस कार का न्यू एक्सपेक्टेड प्राइस क्या हो सकता है। तो अगर आप इस चैनल में नए हो तो please subscribe to this channel because ऐसे इंफॉर्मेटिव कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं। सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि अब इस कार में आपको कौन कौन से इंजन ऑप्शंस मिलने वाले हैं। सबसे पहले तो इस कार में अब एक न्यू इंजन ऑप्शन इंट्रोड्यूस किया गया है जो कि है इसका 1.5 लीटर टर्बोचार्ज इंजन, जो रिप्लेस करता है इसके प्रीवियस 1.4 लीटर इंजन को। अब इस इंजन में आपको पहले से ज्यादा पावर देखने को मिलेगी एंड ये इंजन इस सेगमेंट का one of the powerful engine भी है। अगर बात करूं इसके पावर फिगर की तो ये इंजन प्रोड्यूस करता है 160 PS की पावर एंड 253 Nm का टॉर्क। ये इंजन आपको वरना और अल्कजार में भी देखने को मिलता है एंड अब ये इंजन ऑप्शन आपको न्यू seltos में भी देखने को मिलेगा। एंड इसके अलावा अब न्यू seltos में आपको 6 speed IMT option and 7 speed DCT option भी देखने को मिलेगा। तो गाइस ये तो बात थी इसके न्यू इंजन ऑप्शन की, बट इसके अलावा भी इसमें आपको 2 इंजन ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि इसका पहले से जो चलता आ रहा था 1.5 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन and इसका 1.5 लीटर का डीजल टर्बोचार्ज इंजन। बट मैं आपको एडवाइस करूंगा अगर आपकी रनिंग ज्यादा नहीं है तो आप इसके naturally aspirated 1.5 litre naturally aspirated engine की तरफ जा सकते हैं और अगर आपको ज्यादा पावर ज्यादा टॉर्क की रिक्वायरमेंट है तो इसका टर्बोचार्ज इंजन भी ले सकते हैं पेट्रोल में। अदरवाइज अगर आपकी रनिंग ज्यादा है और आपको माइलेज एक अच्छी माइलेज चाहिए तो आप इसके 1.5 लीटर डीजल इंजन की तरफ जा सकते हैं। तो गाइज ये तो बात रही इस कार में मिलने वाले इंजन ऑप्शन की। अब बात करते हैं कि इस कार में एक्सटीरियर में क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो बात करें इसके एक्सटीरियर चेंजेस की तो गाइस अब इसकी फ्रंट ग्रिल पूरी तरह चेंज कर दी गई है एंड ये जो न्यू टाइगर रोज ग्रिल आपको देख रहे हो ये काफी अच्छी लग रही है इस कार में। एंड इसके साथ साथ जो DRL की पोजीशनिंग भी अब आपको थोड़ी चेंज देखने को मिलेगी। अब ये DRL इसके ग्रिल में जाके मर्ज हो रही है जो कि काफी अच्छा लुक दे रही है कार को। इसके साथ साथ फ्रंट प्रोफाइल में ही आपको इसका 360 डिग्री कैमरा भी देखने को मिलेगा एंड इसका 360 डिग्री कैमरा पहले से ज्यादा इंप्रूव हो गया है, तो पहले से ज्यादा अच्छी क्वालिटी अब आपको इसकी 360 डिग्री कैमरा में देखने को मिलेगी। इसके अलावा बात करें इस कार में मिलने वाले टायर साइज की, तो इस कार में आपको 18 इंच के टायर मिलते हैं एंड अगर इसकी प्रोफाइल की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको 215/55 R18 and इसके साथ साथ न्यू एलॉय का सेटअप भी आपको इस कार में देखने को मिलेगा जो कि काफी अच्छा लग रहा है एंड न्यू अलॉयज मुझे पहले की अलॉय से ज्यादा बेटर लग रहे हैं। बात करें कार के रियर प्रोफाइल की तो कार का रियर प्रोफाइल भी इस बार पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है। अब आप जैसे देखेंगे कि Hyundai में जैसे आपको रियर प्रोफाइल देखने को मिल रहे हैं कार्स के, सिमिलर कुछ उसी टाइप का रियर प्रोफाइल इसमें रखा गया है। कनेक्टिंग टेल लाइट आपको अब इसके रियर प्रोफाइल में देखने को मिलेगी एंड ये टेल लाइट सेटअप भी पूरा LED दिया गया है जो देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लग रहा है।
सो गाइस, अगर मैं बात करूं इस कार में मिलने वाले बूट स्पेस की, तो अब इस कार में आपको 433 लीटर का बूट स्पेस मिल रहा है, जो कि इसकी कुछ competition car like Grand Vitara के कंपैरिजन में काफी ज्यादा है। तो काफी अच्छा आपको बूट स्पेस इस कार में देखने को मिलता है। तो गाइस, ये तो रहे इसके कुछ एक्सटीरियर चेंजेस, बट अब ये जो फेसलिफ्ट आया है ये सिर्फ कुछ चेंजेस के साथ ही नहीं आया, इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। अब बात करते हैं इसके इंटीरियर की, तो इंटीरियर में अब आपको 10.2 इंच की न्यू टच स्क्रीन देखने को मिलेगी, जिसमें आपको wireless connectivity, Apple CarPlay, Android Auto, Kia Connect जैसे फीचर मिलते हैं। इसके अलावा इसमें आपको new fully digital instrument cluster भी देखने को मिलेगा एंड इसका जो connecting touch screen and instrument cluster है वो आपको थोड़ा थोड़ा XUV 700 जैसा लगेगा। एंड फाइनली अब इस कार में आपको पैरानोमिक सनरूफ भी देखने को मिलेगी। तो बहुत सारे लोग इस बात का वेट कर रहे थे कि कब हमें seltos में पैरानोमिक सनरूफ देखने को मिले एंड फाइनली इस कार में अब आपको पैरानोमिक सनरूफ भी देखने को मिलेगी गाइस। एंड फाइनली अब बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट की, जो कई लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन रहा है इसकी सेफ्टी को लेके। मैं इसके स्ट्रक्चरल चेंजेस की या इसके स्ट्रक्चरल बिल्ड क्वालिटी की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ इस कार में मिलने वाले सेफ्टी फीचर्स की। अब इस कार में आपको पहले से बहुत ज्यादा सेफ्टी फीचर्स मिलने वाले हैं, तो ये कार सेफ्टी फीचर्स के मामले में काफी ज्यादा फीचर लोडेड होने वाली है। अब इस कार में आपको एडास फीचर देखने को मिलेगा एंड ये इसमें अब आपको लेवल 2 का एडास इसमें अब दिया गया है, तो आपको इसमें 17 एडास फीचर देखने को मिलेंगे, जैसे कि adaptive cruise control, lane departure warning, lane keep assist, lane following assist, forward collision warning, high beam assist, driver attention warning. And इसके साथ साथ इस कार में अब आपको स्टैंडर्ड 6 एयरबैग का ऑप्शन मिलता है गाइस। तो मैं बताऊं तो ये Kia ने काफी अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि उन्होंने बेस मॉडल से ही 6 एयरबैग देने स्टार्ट कर दिए हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग तो ये काफी अच्छा इनिशिएटिव है Kia की तरफ से एंड सेफ्टी में अब Kia ध्यान दे रहा है because Kia knows कि अब इंडियन कस्टमर सेफ्टी को भी अपनी प्रायोरिटी में शामिल कर चुका है। तो ये सेफ्टी फीचर्स आपको इस कार में अब देखने को मिलेंगे जो कि काफी अच्छे दिए गए हैं। एंड लास्ट में गाइस अब बात करते हैं इस कार की प्राइसिंग की। वैसे अभी इसके प्राइसिंग रिवील नहीं हुए हैं, I think 14 of July से इसकी ऑफिशियली बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी एंड हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं इसके प्राइस ये अराउंड 12 लाख टू 20 लाख के बीच में आएंगे, because इसमें बहुत सारे वेरिएंट आपको मिलेंगे इंजन ऑप्शंस के साथ साथ। तो 12 टू 20 लाख का ब्रैकेट के बीच में कहीं ना कहीं ये इसके प्राइसेस आएंगे। तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको ये न्यू seltos कैसी लग रही है एंड जैसे ही ये कार लॉन्च होती है हम इसके ड्राइव रिव्यू आपके सामने लेकर आएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो please like to this video. मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।